Hello friends, स्वागत है आपका अपने AS TEACH की यूट्यूब चैनल पे। और हम लोग कर रहे हैं B.sc.2nd year में Organic Chemistry, और जो हम लोग का चैप्टर चल रहा है वो कौन सा चैप्टर, चैप्टर चल रहा है, Aniline चल रहा है। इसके प्रीवियस वाले वीडियो में हम लोगों ने इसका इंट्रोडक्शन किया, इसका प्रिपरेशन किया है और इसकी प्रॉपर्टीज़ को देखा है। ठीक है, ये तीन चीज़ों का हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर लिया है। अगर ये वीडियो का कौन सा पार्ट है, ये सेकेंड पार्ट है। Aniline के ऊपर ये कौन सा है, सेकेंड पार्ट है। तो Aniline में हमने पहले वीडियो में इंट्रोडक्शन किया, प्रिपरेशन किया और इसकी प्रॉपर्टीज़ को देखा। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे Electrophilic Substitution. Electrophilic Substitution Aniline देता है कि नहीं देता है उसके बारे में हम डिटेल में एकदम अच्छे से स्टडी करेंगे। ठीक है, तो ये हमारा सेकेंड ईयर का कौन सा चैप्टर है, चौथा चैप्टर। इसके पहले हम लोगों ने तीन चैप्टर बहुत ही अच्छे से कवर कर लिया है। कौन सा कौन सा, एक हमारा कार्बोहाइड्रेट, दूसरा बेंजीन, तीसरा क्लोरोबेंजीन, और ये हमारा चौथा चैप्टर चल रहा है। ठीक है, तो आप क्या करिए, आप इसको हम I hope आप लोग इसको अच्छे से पढ़ रहे होंगे, अपना नोट्स भी बना रहे होंगे और वीडियो को अच्छे से शेयर भी कर रहे होंगे। ठीक है, हमको पता है कई लोग नहीं करते हैं, लेकिन कर देना, इसको शेयर कर देना। ठीक, तो हमने क्या कर दिया, इंट्रोडक्शन पढ़ लिया है और प्रिपरेशन पढ़ ली और प्रॉपर्टीज़ भी हमने पढ़ लिया था। लेकिन प्रॉपर्टीज़ में एक रिएक्शन जो हो गया था वो छूट गया था। कौन सा रिएक्शन, हमने प्रॉपर्टीज़ में कहा था कि भाई Aniline जो है वो बेसिक कैरेक्टर रखता है। प्रॉपर्टीज़ में हमने ये चीज़ आपसे कह दिया था कि Aniline जो है वो बेसिक कैरेक्टर रखता है। तो इसमें एक रिएक्शन हमने करवाना आपसे भूल गया था कि Aniline जो है NH2, जब इसका HCl के साथ रिएक्शन करवाया गया तो यह क्या बना लिया, एक साल्ट का फॉर्मेशन कर दिया। यह अब यह क्या हुआ, यहाँ पे देख लो क्या हो गया, यहाँ पे जो आपका NH2 group है इसी के साथ लग गया क्या, NH3 plus, और यहाँ पे हो गया Cl, एक साल्ट का क्या हुआ, फॉर्मेशन हो गया। जब इसका किससे करवाया गया रिएक्शन, HCl से। तो, तो यहाँ से ये पता चला कि यहाँ पे एक साल्ट का फॉर्मेशन हो गया। तो इस रिएक्शन से ये पता चला कि Aniline जो है ना वो बेसिक कैरेक्टर रखता है। हमने प्रीवियस वीडियो में डिफाइन किया है कि Aniline जो है वो बेसिक कैरेक्टर रखता है because, क्योंकि इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। लेकिन एक और तरीका देखो बाद में रिएक्ट करवाया गया कि जब Aniline का HCl के साथ रिएक्शन करवाया गया तो हमको एक साल्ट का फॉर्मेशन हुआ, जिससे ये पता चला कि यार हमको तो पता है कि HCl acid है, हमने तो ऊपर से मिलाया, लेकिन एसिड कब साल्ट का फॉर्मेशन करता है, जब उसके साथ कोई बेस होता है। तो यहाँ से एक रिएक्शन के थ्रू हमको ये भी पता चल गया कि Aniline जो है वो बेसिक कैरेक्टर है। ठीक है, तब यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती है पूरी तरह से फिनिश होती है। आइए अगले टॉपिक की तरफ डिस्कस करते हैं, Electrophilic Substitution.
Electrophilic Substitution देता है कि नहीं देता है Aniline, पहले उसको हम समझते हैं। तो हमेशा की तरफ मैं पहले आपको इलेक्ट्रोफिलिक बताता हूँ। इलेक्ट्रोफिलिक का मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन का लवर, इलेक्ट्रॉन का लवर, जो इलेक्ट्रॉन को चाहे वही क्या होता है, इलेक्ट्रोफाइल होता है, ठीक है। यानी इलेक्ट्रॉन के ऊपर कौन सा चार्ज होता है, माइनस चार्ज होता है। तो माइनस चार्ज किसको चाहेगा, प्लस चार्ज को चाहेगा। तो कह सकते हैं इलेक्ट्रोफाइल वह स्पीसीज है, इलेक्ट्रोफाइल वह स्पीसीज है जिसके ऊपर हमारा क्या है, प्लस चार्ज है। तो कोई भी स्पीसीज के ऊपर अगर आपका प्लस चार्ज आता है तो समझ लीजिए वो क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। जैसे बात करें कि अगर मान लो सी एल प्लस है तो इलेक्ट्रोफाइल है, एन ओ टू क्या है हमारा प्लस है तो इलेक्ट्रोफाइल है। मतलब किसी भी कंपाउंड के ऊपर या किसी भी स्पीसीज के ऊपर अगर आपका प्लस चार्ज आता है तो वह क्या होता है, इलेक्ट्रोफाइल होता है। तो भाई इलेक्ट्रोफाइल सब्स्टिट्यूट कर रहा है, मतलब एक इलेक्ट्रोफाइल जा रहा है दूसरे इलेक्ट्रोफाइल को बाहर निकाल रहा है। तो मतलब क्या Aniline के पास इलेक्ट्रॉन है क्या, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है क्या, जिसके कारण क्या हुआ ये Electrophilic Substitution दे रहा है। तो यस, Aniline का जब हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो यहाँ से बनता है एन एच टू ग्रुप और इसके पास है क्या, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। और जब यह lone pair of electron ring में डोनेट करता है तो आर्थो और पैरा पोजीशन में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ जाती है। कैसे, इसका अगर मैं स्ट्रक्चर आपको दिखाऊं तो लो भाई आज स्ट्रक्चर भी हम बना देते हैं। देखो इसने अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस रिंग में डोनेट किया तो इस कार्बन की पांच वैलेंसी, तो इसने क्या किया, इस पाई इलेक्ट्रॉन को शिफ्ट कर दिया, ये यहाँ पे चला आया। तो अगले स्टेप में क्या बनने वाला है, देखो यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन चले आए, यहाँ पे डबल बॉन्ड बन गया और एन एच टू हो गया। नाइट्रोजन ने चार बैलेंस बना लिया तो इसके ऊपर प्लस चार्ज आ गया, ठीक है। अब देखो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है, अब ये फिर इलेक्ट्रॉन जो पाई इलेक्ट्रॉन है ये यहाँ पे घूमे, ये यहाँ पे आ गया तो यहाँ पे चला गया। तो अगले सीरीज में क्या होगा, रिंग और यहाँ पे आ गए डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड और यहाँ पे हो गया एन एच टू ग्रुप, ठीक है। इसके पास तो प्लस चार्ज होगा ना, अब प्लस चार्ज आ गया इसके पास क्योंकि अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया। चौथे स्ट्रक्चर में क्या होगा, देख सकते हो ये यहाँ पे आएगा और ये यहाँ पे आएगा। तो चौथे स्ट्रक्चर में ये यहाँ पे चला गया और ये क्या हुआ, पाई इलेक्ट्रॉन, सॉरी ये पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ पे चले गए और ये पाई इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड का फॉर्मेशन यहाँ पे हो गया और यहाँ पे डबल बॉन्ड और यहाँ पे हो गया आपका N H two group plus के साथ। फिर लास्ट स्टेप में क्या होगा, यह पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जाएंगे और ये पाई बॉन्ड फिर यहाँ पे शिफ्ट होगा। तो अगले स्टेप में क्या हो जाएगा, फिर से आपका हो जाएगा Aniline N H two और यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे चले आए। तो ये क्या हो रहा है, जो नाइट्रोजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो क्या कर रहा है, रिंग में पूरे तरीके से क्या कर रहा है, डोनेट कर रहा है। अब फिर ये क्या करेगा, lone pair of electron donate करेगा, फिर ये इधर से टूटेगा, फिर अगले साइड में ये मिलेगा, फिर उधर से ये, मतलब ये यहाँ से रिएक्शन फिर इस, इस साइड में जाएगा, फिर यहाँ से फिर इस साइड में आएगा, मतलब ये रिएक्शन कंटिन्यूअस चलता रहेगा हमेशा की तरह, कभी भी इसको रोकना मुश्किल है। लेकिन एक चीज़ देख रहे हो आप कि ये जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है इसका स्टेशन कहाँ है, ये कहाँ कहाँ पे आके रुक रहा है। तो हमने ऑब्जर्व किया तो देखा कि इसका जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, इसका जो स्टेशन मार्किंग है वो कौन सा है, आर्थो और पैरा पोजीशन पर क्या हो रहा है, रुक रहा है। तो इससे हमको ये पता चला कि इसका इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी है वो आर्थो और पैरा पे क्या हो रही है, रुक रही है। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी अगर हमारा इलेक्ट्रोफाइल, कौन इलेक्ट्रोफाइल अगर अटैक करना चाहे, कोई भी इलेक्ट्रोफाइल अगर हमारा अटैक करना चाहे तो कहाँ कहाँ पे अटैक कर सकता है, या तो आर्थो पे अटैक कर सकता है, इसके रिस्पेक्ट में ये आर्थो है, ये मेटा है और ये क्या हमारा पैरा है, तो या तो वो आर्थो पे अटैक कर सकता है, नहीं तो वो क्या कर सकता है, पैरा पे अटैक कर सकता है, क्योंकि लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी है वह आर्थो और पैरा पे हो रही है। ठीक, ये हमको इसके रेजोनेंस से पता चल रहा है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम खड़ी हो गई, जब इसका हमने नाइट्रेशन करवाया तो आर्थो और पैरा के साथ साथ मेटा का भी प्रोडक्ट हमको मिल गया। तो उसके पीछे का क्या रीज़न है, उस रिएक्शन के बाद हम उसको डिफाइन करेंगे। ठीक है, तो ये क्लियरली आपको पता होना चाहिए Electrophilic Substitution क्या करता है, Aniline देता है। क्यों देता है, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है, और जिसके पास इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी होती है वह अपने ऊपर इलेक्ट्रोफाइल का अटैक करवाता है। तो क्वेश्चन यहाँ पे ये राइज होता है कि कहाँ कहाँ पे, तो आर्थो और पैरा पे। ठीक, लेकिन जब हमने इसका नाइट्रेशन करवाया, मैं अभी बोला हूँ ना कि जब इसका मैंने नाइट्रेशन करवाया तो हमको आर्थो पैरा का प्रोडक्ट मिलना चाहिए, लेकिन मेटा का भी प्रोडक्ट मिल गया। तो चलिए उसके पीछे का क्या स्टोरी है थोड़ा उसको देखते हैं कि क्या हुआ। तो इसका हम क्या करवाएंगे, नाइट्रेशन करवाएंगे। ये क्वेश्चन ऑब्वियसली आपके एग्जाम में बहुत बार पूछता है। तो हमने हेडिंग लगाते हैं, आप भी हेडिंग लगाइए, nitration of Aniline, nitration of Aniline, nitration of Aniline. बहुत इसमें क्या होता है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट मिस हो जाता है, लेकिन एकदम आपका आज क्लियर हो जाएगा कॉन्सेप्ट इसके पीछे का। देखो ये हो गया हमारा Aniline, और इसका हमने फर्दर रिएक्शन करवाया किसके साथ, एच एन ओ थ्री के साथ। और ये आप जानते हो कि एच एन ओ थ्री जब भी रिएक्ट करेगा तो किसके प्रेजेंस में, एच टू एस ओ फोर के प्रेजेंस में। तो देखो तीन प्रोडक्ट हमको मिले, कौन कौन से हैं मैं आपको अब लिखता हूँ यहाँ पे। देखिए यहाँ पे एक प्रोडक्ट मिलेगा NH2 तो यहाँ पे रहेगा ही, और यहाँ पे एक लग गया हमारा आर्थो पे भी लगता है, और कहाँ पे लगता है, पैरा का भी कुछ मिलता है हमको, यहाँ पे NH2, और मेटा पे भी अटैक करता है, देख रहे हो ना, मेटा पे भी अटैक कर गया, इसको प्लस कर लेते हैं। और यही NO2 कहाँ पे अटैक कर दिया, जब हमने रिएक्ट करवाया तो पैरा पे भी अटैक कर दिया। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि यहाँ पे कितना परसेंट मिला, दो परसेंट बना, जो मेटा का बना वो 47% बना, और जो पैरा का बना वो 51% बना, ठीक। लेकिन अभी हमने कहा कि इलेक्ट्रोफाइल अगर अटैक करता है तो वो केवल आर्थो और पैरा पर अटैक करेगा, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर देख के हमने बोला। लेकिन यार क्या यहाँ पे इसमें क्या लोचा हो गया कि जो NO2 group है वो मेटा पे भी अटैक कर गया, क्योंकि इसके रिस्पेक्ट में ये आर्थो होगा या मेटा होगा और ये कौन सा होगा, पैरा होगा। बात समझ आ रही है? तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के द्वारा अगर ये lone pair of electron donate करता है तो इसको केवल आर्थो और पैरा पे अटैक करना चाहिए, ये रेजोनेंट स्ट्रक्चर कहता है। लेकिन रिएक्शन हमने करवाया ना भाई, तो उसमें हम अंदर जाके थोड़ी ना कुछ कर पाएंगे। तो देखा गया, ऑब्जर्व किया गया कि यार नाइट्रो जो ग्रुप है वह मेटा पे भी अटैक कर गया। तो इसके पीछे का रीजन ढूंढा ढूंढना स्टार्ट हुआ कि यार इसके पीछे का क्या लॉजिक है कि इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर तो केवल आर्थो और पैरा का प्रोडक्ट बनना चाहिए, या मेटा का क्यों बन गया। तो इसके पीछे का लॉजिक क्या है वो मैं आपको बताना स्टार्ट करता हूँ। देखो ये जो आपका Aniline है वह कैसा करेक्टर है, बेसिक करेक्टर है। कैसा करेक्टर रखता है, बेसिक करेक्टर रखता है। जो Aniline है वह आपके पास बेसिक करेक्टर रखता है, और जो H2SO4 है वह कैसा है, हाईली एसिड है। यहीं पे दिक्कत खड़ी हो गई, इसने अपना H plus donate कर दिया, H2SO4 अपना H plus donate कर दिया, क्या कर दिया, H plus donate कर दिया। यह जो H plus है वह सीधे जाके Aniline पे अटैक कर गया और क्या बना लिया, एनिलीनियम आयन बना लिया। क्या बना लिया, अगर उसका मैं आपको स्ट्रक्चर ड्रा करूं तो यहाँ पे देखो ये प्रोडक्ट बन गया, इससे लग गया NH3 हो गया और ये बन गया प्लस। ये क्या किया, Aniline एक्सेप्ट कर लिया H plus, किसने दिया था, H2SO4 ने दिया था, उस रिएक्शन में हो रहा है ना, तो H2SO4 ने अपना H plus दे दिया, और जब इसने अपना H plus दे दिया तो यह Aniline H plus ion को एक्सेप्ट करके एनिलीनियम आयन बना लिया। अब बताओ, अब दिमाग लगाओ अपना, सब लोग लगाओ दिमाग। अब यार बताओ इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है कि इलेक्ट्रॉन है? इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई क्योंकि नाइट्रोजन ने अपनी चार वैलेंसी बना ली। अब इसके पास कहाँ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, अब इसके पास कहाँ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो इसने क्या कर दिया, नाइट्रोजन अब कार्बन से उल्टा इलेक्ट्रॉन खींचना चालू कर दिया। समझ आ रहा है? चलो मैं इसको थोड़ा सा रफ करता हूँ। ये तीन प्रोडक्ट बने, आप इसको नोट कर लिए होंगे। अब देखो क्या हुआ, यहाँ पे देखो Aniline ने H plus accept करके ये एनिलीनियम आयन बना लिया। अब ये जो एनिलीनियम आयन बना ये आपका एनिलीनियम आयन जो बना, अब इसके पास क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, नाइट्रोजन के ऊपर चार्ज प्लस चार्ज आ गया। अब कोई भी स्पीसीज के ऊपर अगर प्लस चार्ज आता है तो वह इलेक्ट्रॉन की उसके पास कमी हो जाती है, तो क्या करेगा, अब यह उल्टा इस रिंग से इलेक्ट्रॉन खींचना चालू कर देगा। क्या करेगा, उल्टा यह इस रिंग से इलेक्ट्रॉन खींचना क्या करेगा, चालू कर देगा। कहेगा हमको इलेक्ट्रॉन दो, हमारे पास इलेक्ट्रॉन की कमी है। जब हमारे पास इलेक्ट्रॉन था तब हमने तुमको दिया था, अब हमारे पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई तो तुम भी दो। तो इसने क्या कर दिया, इस रिंग से इलेक्ट्रॉन को खींचना स्टार्ट कर दिया जब एनिलीनियम, तो यह कहाँ कहाँ खींचेगा, जब ये दे रहा था तो आर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन को दे रहा था, लेकिन जब खींचेगा तो कहाँ से खींचेगा, आर्थो और पैरा से ही खींचेगा। बात समझ आ रही है। तो इस यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ रही थी, जब दे रहा था तो खींचेगा तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या हो जाएगी, यहीं पे क्या हो जाएगी, कमी आएगी। लेकिन इस केस में जो हमारा मेटा पोजीशन है वह क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, इसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई इफेक्ट नहीं आएगा। इलेक्ट्रोफाइल वहीं पे अटैक करेगा जहां पे इसको इलेक्ट्रॉन मिलेगा, या इलेक्ट्रॉन का जहां पे कमी होगी वहां पे अटैक नहीं करेगा। तो जब यहाँ से Aniline एन एच जो एन एच थ्री आपको दिख रहा है प्लस, यह जब क्या किया, इलेक्ट्रॉन को खींचना स्टार्ट कर दिया, तो इसने आर्थो और पैरा से इलेक्ट्रॉन को खींच लिया, पूरी तरीके से खींच लिया, तो इलेक्ट्रॉन की यहाँ पे कमी हो गई। तो जब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई तो इस पोजीशन पे आप नहीं अटैक करेगा हमारा कौन, इलेक्ट्रोफाइल। तो उसने क्या कर दिया, चलो भाई मेटा के पास तो कम से कम इसका तो अपना इलेक्ट्रॉन है, चलो इसी के पास अटैक कर देते हैं। इसलिए हम जब Aniline का नाइट्रेशन करवाते हैं एच टू एस ओ फोर के प्रेजेंस में, तो हमको तीन प्रकार के बाई प्रोडक्ट मिलते हैं, एक आर्थो भी मिलता है, मेटा भी मिलता है और पैरा भी मिलता है। उसका रीज़न यही है कि आर्थो और पैरा तो उसको मिलना चाहिए था, मेटा क्यों मिला? मेटा इसलिए मिला कि जो एच टू एस ओ फोर है इसने अपना एच प्लस दिया, तो इसने जब अपना एच प्लस इसको दे दिया तो इसने इस एच प्लस को एक्सेप्ट कर लिया। क्यों एक्सेप्ट कर दिया? क्योंकि इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो जब इसने अपना एच प्लस को एक्सेप्ट किया तो यह बना लिया एनिलीनियम आयन। अब नाइट्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई तो इसने क्या किया, कार्बन से इलेक्ट्रॉन को खींचना चालू कर दिया। क्योंकि इसने कहा कि भाई जब मेरे पास इलेक्ट्रॉन थे तो मैंने तुमको दिया था, अब मेरे पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई तो तुम दो। तो जब इसने अपना इलेक्ट्रॉन इस रिंग से डोनेट करना चालू कर दिया तो आर्थो और पैरा से इलेक्ट्रॉन को क्या कर दिया, इसने खींचना चालू कर दिया। तो आर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम हो गई, बट उस केस में हमारा जो मेटा है वह सेम बचा हुआ है। ये यहाँ पे क्या हुआ, अब ये इलेक्ट्रोफाइल क्या कर दिया, यहाँ पे जाके अटैक कर दिया। ठीक, तो ये था नाइट्रेशन ऑफ Aniline, और इसमें हमने तीन चीज़ों को सीखा कि ये आर्थो भी बनाया और मेटा भी बनाया और पैरा भी बनाया, इसके पीछे का रीजन भी हमने देख लिया।
ठीक है, तो ये हमने आपके साथ डिस्कस किया। Electrophile Substitution Aniline देता है, लेकिन नाइट्रेशन के केस में कुछ अलग हो जाता है, उसके पीछे का रीजन भी हमने आपको बता दिया। ठीक है, तो मिलते हैं नए वीडियो में, आगे की डिस्कस करेंगे प्रॉपर्टीज़ एक और, कि जो Aniline होता है वह हैलोजिनेशन और फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं देता है, उसके पीछे का रीजन भी हम समझेंगे। छोटा सा वीडियो होगा, उसमें हम जानेंगे कि ऐसा क्यों होता है। ठीक है, तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।